रहस्यों का पावन देश भारत इसकी राज़दानी नई दिल्ली के महरावलिक नामक स्थान पर एक ऐसा लोहे का स्थम्ब है जिसका रहस्याज तक वज्ञानिक नहीं समझ सके हैं लबग साथ मीटर उचे स्लोह स्थम्ब में संस्कृत में कुछ लिखा है जिसके अनुसार इसे द्वज स्थम्ब के रूप में खड़ा किया गया था मतुरा में राजा चंद्र द्वारा निर्मित विश्णू मंदिर के सामने इसे द्वज स्थम्ब के रूप में खड़ा किया गया था फिर इस पर गरुड स्थापित किया गया था और इसी लिए इसे गरुड स्थम्ब भी कहीं कहा जाता है बाद में सन एक हजारपचास में आधुनिक दिल्ली के संस्थापक महाराज अनंग पाल द्वारा इससे दिल्ली ले आया गया लेकिन अदिक्तर इतिहास के विद्वान इसके निर्माण करता हिंदू समराट महाराजा विकरमादित्यग मानते हैं चंद्र नाम भी महाराजा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की ओर ही संकेत करता है लगवग साड़े चार फीट के औसतन व्यास वाले सिलो स्थंब का निर्मान महाराजा विक्रमादित्य ने 2000 वर्ष से भी पहले जब शक और कुशान जाती के विदेशी अकरानताओं को भारत भूमी से बाहर खदेड दिया गया था तो उन पर हुई उस महान विजय की स्मृति के रूप में उन्होंने इस स्थंब का निर्मान करवाया था इसलिए इसे विजय स्थंब भी कहा जाता है दोस्तों उमीद है कि लौस्थंब के बारे में यह जानकारी शायद आपको पहले कभी सुनने को नहीं मिली होगी और आप आगे जो भी सुनने वाले हैं वे शायद जिन्दगी में पहली बार ही सुनेंगे तो दोस्तों आपसे उम्मीद है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शियर ज्याद से ज्यादा करें कहीं ऐसा नहों कि इस यूट्यूब की आधुनिक भूल भूलईया में हमारा चैनल भी कहीं खो जाए लगबग 98 प्रतीशत शुद्ध स्पात से बने हुए इसे लोह स्थम्ब को देखकर ही ये अंदाजा लग जाता है कि इसको बनाने वाले कितने कुशल धातु करमा रहे होंगे लेकिन लोह धातु के बने स्थम्ब के प्रसित्ध होने की वज़ा ये नहीं बलकि कुछ और है हजारों शताब्दियों से ये लोह स्थम्ब वर्शा और वायू का सामना कर रहा है लेकिन आज तक इसमें जंग ही नहीं लगा कई धातु विज्ञानियों ने इस पर शोध की और इसके जंग ना लगने के पीछे अपने तर्क दिये जिसमें आयाईटी कानपुर के विशेशक ये बाला सुब्रमनियम और उनकी टीम का शोध आज भी सबसे प्रमुख माना जाता है उन्होंने इस स्थंब का निरेक्षन किया इस पर शोध किये और अपने मत दिये उन्होंने अपने मत के नुसार इस स्थंब को जंग से या किसी भी अन्य प्रकार के धातू विश्ञ से बजाने के लिए इसके उपर मिसाविट नाम के एक रसायन की पतली सी परत चढ़ाई गई थी जो लोह तक्व आक्सीजन और हाइडरोजन के मिक्षरन से बनाई जाती है जिसमें इससे आज तक जंग नहीं लगा हुआ है इसी से मिलते जुलती प्रक्रिया आज कल नाभी की ये रियक्टर यानि की न्यूकलियर रियक्टर में रेडियो एक्टिव पधार्तों की सुरक्षा के लिए परयोग की जाती है इस सुरक्षा पर्त को बनाने में जिस उच्च तकनीकी का इस्तमाल हुआ था उसके फास्फोरस की मात्रा लोहे की तुलना में एक प्रतिशत ही थी आज कल ये अनुपात आधे प्रतिशक तक भी देखने को नहीं मिलता है लोहे के साथ फास्फोरस की अधिक मात्रा में सटीक अनुपातिक प्रयोग प्राचीन भारत के उच्च धातु विज्ञान और टेकनलोजी का एक बेहत शांदार प्रमाण दे रहा है जिससे आज के आधुनिक विज्ञानिक चकित हैं यद्यभी बाला सुब्रमनियम और उनकी टीम और कुछ और वी शग्य इस पर शोद आज भी कर रहे हैं और भविश्य में कुछ और भी चौकाने वाले खुलासे हो सकते हैं आज जो स्थान महरावली नाम से जाना जाता है कभी महिरावली था इसी भव्य महिरावली को महाराजा विग्रमादित्य ने अपने नवरतनों में से एक वराही महिर के अंतरिक्ष और ब्रम्हांड संबंदी शोद के लिए एक वेदशाला के रूप में बनवाया था और बसाया था इस स्थान के 27 खंड थे जो 27 नक्षत्रों के अधार पर बनवाये गए थे प्राचीन भारवत के गौरवजमई इतिहास के ऐसे कई विशिष्ट खंड हैं जिनको जानने पर आपको गर्व होगा और साथ ही उन तथा कतित वामपंति बुद्धी जीवी जो वास्त में पाख भारत वर्ष का नकारात्मक इतिहास लिखा और सच को हमसे छिपाते हुए जूट का प्रचार करते चले आए वेदों में गौमान्स खाने का उलेक आरे बहार से आये थे भारत वर्ष में और उन्होंने यहां के मूल निवासी द्रवेडों को परास्त करके भारत वर्ष पर पाएंगी जिससे हमें यह सबूत मिलता है कि हमारा भारत हमेशा से ही हर चीज में आगे था और उस पर जिनोंने भी हमला किया और उसका इतिहास बदल कर रख दिया आज हम जो भी आजकल जो भी इतिहास हम पड़ रहे हैं वो यहा तो कहीं से तूटा फूटा है या फिर उ निराशा और नकरात्मक्ता की कालरात्री कभी न कभी एक दिन अस्त्थ जरूर होगी और यह सूरज उगेगा और हजारों रेशनियों के साथ एक दिन उधित जरूर होगा और हम उमीद करते हैं कि भारत में ऐसे ही छुपे हुए चीजें और निकल कर सामने आएंगी और इनसानों को पता चलेगा कि भारत वाकई में अपने जमाने में सब से आगे था और शायद भारत नहीं इस पूरी दुनिया में सभी देशों को सीख दी थी दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें अगर आपके इसके बारे में जो भी विचार हैं कॉमेंट सेक्शन में लिखकर पूरी दुनिया के साथ साजा जरूर करिए हम मिलेंगे आपको एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ तब तक के लिए आप सभी लगों को नमस्कार